मैं बताना चाहता हूं वो खान साहब को जो अपने आप को खमरुल इस्लाम साहब के साहिबजादे कहते हैं, खान साहब ये पतंग बारिश के पानी या बादल से नहीं उड़ी, नहीं कारपोरेशन में।
कोई देखना चाहे उनकी हद परवाज़ को तो आसमानों से कह दो कि और ऊंचा हो जाए। तो
दस हजार नौजवानों को, हमारे माओ को, बहनों को रोजगार देने का काम इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इलियास सेठ चाहे जीते या हारे वो करने की तैयारी अभी से उन्होंने शुरू की।
कोई कायद मजबूत ना हो गुलबर्गा में, एक रबर स्टाम्प कायद रहे, एक रबर स्टाम्प जो है एक लेडी को बिठाकर जो है यहाँ पे जो है हुकूमत अपनी चलाना चाहते हैं ये लोग।
आपके अंदर जो कौम के लिए जो जज्बा है वो जज्बे को मैं सलाम करती हूँ। और आज जो मेरे को ओहदा इलियास सेठ साहब दिए हैं, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ सर।
तो अगर इलियास सेठ साहब का एक मिशन है दो हज़ार तेईस का, तो एंटर गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट में हर जगह हमारे कैंडिडेट उतारना है, हर जगह हमारे को काम करना है।
Doctor Gazala Shireen को All India Majlis Ittehadul Muslimeen Gulbarga North Women's Wing की प्रेसिडेंट बनाया गया है। Gulbarga Majlis Ittehadul Muslimeen district party office पर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट इकबाल अहमद शीरनी फरोश और North M L A candidate Ilyas Baghban की जानिब से एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर डॉक्टर गजाला को नॉर्थ वुमेन्स विंग के प्रेसिडेंट पोस्ट के ओहदे से नवाजा गया है। शहर के मुख्तलिफ इलाके की ख़वातीन इस प्रोग्राम में शिरकत कर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में शमूलियत इख्तियार कर पार्टी को मजबूत करने का भरोसा दिलाया है। इस मौके पर district president Iqbal Ahmad Shirni Farosh, M L A candidate Ilyas Baghban, Imtiyaz Siddiqui, Nawaz Khan, Gulbarga North youth president Azeem Shaikh, Shah Bazar block president Modin Patel और दीगर लोग मौजूद थे। इस प्रोग्राम में तमाम लोगों ने मौजूदा मुल्क के हालात और शहर की क़यादत पर नाराज़गी जताई है।
कि वक्त की जरूरत है, आज हमें जागना है, आज हमें हमारी खुद की पार्टी को मजबूत करना है, हमारी क़यादत को जिता के लाना है। इससे पहले भी गुलबर्गा शहर में हमने कर दिखाया है। मुस्लिम लीग जब आई थी, मुस्लिम लीग को कोई नहीं जानता था, उसे जिताया हमारे बड़ों ने, हमारे बुजुर्गों ने, ये सोच करके आने वाले मेरे उनकी औलाद का मुस्तकबिल सुधरेगा। पर फिर से हमारे कायद, फिर से हमारे लीडरान जिन्हें हम जिता कर भेजे, वो अपने मुफाद के लिए, अपने फायदे के लिए किसी दूसरे पार्टी में चले गए। तो आज हमें वक्त है, हमें अपनी पार्टी को जिताना है। जैसे कि इलियास सेठ साहब इस बार ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कैंडिडेट बनकर नॉर्थ से आप लोगों के बीच में आए हैं। बहुत सारे, मैं जब से इलियास सेठ के साथ जुड़ा हूं, उनके जो मुहिम है, खास तौर पे जो बेरोजगारी के ऊपर, जो हमारी बहनें विधवाएं हैं, जो किसी भाई के ऊपर मोहताज हैं, बेटे के ऊपर मोहताज है, शौहर के ऊपर मोहताज है, तकलीफें सहते हुए तकलीफें सहते हुए अपने अंदर ही अंदर घुट घुट कर, जो सिर्फ कारोबार नहीं होने की वजह से, अपने पांव पे खड़े नहीं होने की वजह से जो परेशानी उठाती हैं, उसके लिए बहुत अच्छे अच्छे स्कीम्स हैं, बहुत अच्छे अच्छे छोटे छोटे स्मॉल स्मॉल इंडस्ट्रीज ओपन करने वाले हैं, यानी कि हर एक को रोजगार देने वाले हैं। दस हजार नौजवानों को, हमारे माओ को, बहनों को रोजगार देने का काम इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इलियास सेठ चाहे जीते या हारे वो करने की तैयारी अभी से उन्होंने शुरू की है। तो इस बार इस बार अल्हम्दुलिल्लाह ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की परिवार बढ़ते ही जा रहा है। जिस तरीके से हमारे सदर के रूप में इतना प्यारा सा तोहफा हमें दिया है, जो इतने एक्सपीरियंस हैं, पांच बार गुलबर्गा शहर से इलेक्शन जीते हैं, ये गुलबर्गा की नफ्स जानने वाला हमारा सदर है। हमारा सदर ये जानता है कि गुलबर्गा में क्या प्रॉब्लम है, क्या परेशानी है, किस दौर से, किस परेशानी से हमारी कौम आज गुजर रही है। मैं और एक मिसाल आप लोगों को देता हूं। तुर्की आप लोगों ने सुना होगा, तैयब उर्दोगान, जिनको हमारी कौम जिता कर भेजती है, उनके हाथ में पावर देती है, वो सिर्फ अपनी कंट्री का नहीं पूरे वर्ल्ड के मुसलमानों के लिए बात करता है। वो किस वजह से बात करता है? क्योंकि हमने उनके हाथ में वो पावर दिया है। आज हमें भी ये जरूरत है, पुकार है कि हमारे गुलबर्गा शहर के अंदर, नॉर्थ के अंदर इलियास सेठ के हाथ में इतनी पावर दे कि वो सिर्फ हमारे गुलबर्गे के नहीं, हमारे पूरे स्टेट के मुसलमानों के लिए आने वाले वक्त में बात करें। और जितने भी नए मेरी बहनें, मेरी माएँ हमसे जुड़ रही हैं, मैं दिल की गहराई से उन्हें हमारी अपनी जमात में, अपनी पार्टी में welcome करता हूं और उनसे उम्मीद करता हूं कि आप अपने रिश्तेदारों में, अपने अड़ोस पड़ोस में, आपके एरियो में, आपके अहबाब में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की जो हमारी जो मुहिम लेकर निकले हैं, जो हमारा एजेंडा है हमारी कौम को, हम आज परेशान होंगे जरूर, पर आने वाले हमारे औलादों का मुस्तकबिल हम सुधारेंगे, ये नीयत लेकर हम निकले हैं। आप भी इसमें जुड़िए, जितना हो सके उतना हमारी बहनों को इससे जुड़ने की कोशिश कीजिए।
आज आज मेरे को खुशी इस बात की है कि मेरे एक फ़ोन कॉल पे आप बहनें यहाँ पे जो आई हैं ना, ये मेरे लिए इज़्ज़त की बात है और आपके अंदर जो कौम के लिए जो जज्बा है वो जज्बे को मैं सलाम करती हूँ। और आज जो मेरे को अहदा इलियास सेठ साहब दिए हैं, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ सर। और मैं और शिरनी फरोज भाई साहब, डब्ल्यू सर और जो भी मेरे भाई साहब बैठे हुए हैं, इम्तियाज़ भाई, Modin Patel भाई, अजीम भाई, सबका मैं जो है ना आ, मैं उनको ये बोलूँगी इलियास सर को कि सर आखिरी सांस तक हम आपके साथ देंगे, क्योंकि आप आप कौम के लिए लड़ रहे हैं, आप हम मुसलमान बहनों के लिए कुछ करना चाह रहे हैं, क्योंकि अब तक हमारा भला नहीं हुआ है यहाँ से इंशाअल्लाह, क्योंकि हर चीज़ अल्लाह के मर्ज़ी से होती है, मिन जानिब अल्लाह होती है हर चीज़, एक पत्ता भी नहीं हिलता, ये हमारा ईमान है। तो आज ये हमारे मुसलमान औरतों का ये हमारा जो यहाँ का विंग बना है, ये भी अल्लाह की मर्ज़ी है। इसमें आज हम लोग यहाँ पे सब जमा हुए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि ये होना चाहिए, ये अल्लाह चाहता है ऐसा होना। सेठ की जीत बराबर ए टाइम होके रहेंगी, क्योंकि हमारा भला सेठ के भलाई में। सेठ जब एम एल ए बन के आएंगे तो हम मुसलमान औरतों का बहुत भला होने वाला है।
अगर इलियास सेठ साहब का एक मिशन है दो हज़ार तेईस का, तो एंटर गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट में हर जगह हमारे कैंडिडेट उतारना है, हर जगह हमारे को काम करना है। अगर हर वार्ड में अगर आप आप अपना अगर काम करेंगे तो इंशाअल्लाह ये जीत क्या जीत बहुत बड़ी बात नहीं है। जो पिछले हुआ उससे हम बहुत कुछ सबक सीखे हैं। इंशाअल्लाह आगे क्या है मालूम, आने वाले दिनों में अच्छा काम कर कर हर जगह हमारे कैंडिडेट को हम क्या है मालूम है चुना के लेंगे, जीत कर लेंगे।
आपके पास मोहतरमा कनीज़ फातिमा साहबा लॉकडाउन के दौरान आई, हाँ या ना? बोलो जोर से, क्या भी यहाँ पैसे नहीं आई। इन्होंने एक वादा किया था, मैं एक औरत हूँ, चालीस साल तजुर्बा मेरे पास है मेरे शौहर का, मैं आपकी खिदमत करूँगी। वो खिदमत नहीं हो सकी। मैंने इस बार यही सोचना चाह रहा था आप लोगों से कि आप कौन से वार्ड से हैं। अभी एक मोहतरमा हमारे साथ बैठी हैं वार्ड नंबर इक्कीस से, इनसे पूछें पहली मौत इक्कीस में हुई, कई मौतें इक्कीस में हुई, क्या मोहतरमा आई? आप लोग, मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई डॉक्टर साहबा को छोड़े तो कोई तो भी जिसकी तनख्वाह पचास हज़ार, पच्चीस हज़ार, एक लाख होंगी यहाँ, नहीं लगता एक मोहतरमा को छोड़े तो। आप सोचो आपका घर कैसा चला होगा एक साल। एक औरत बाजुक रहती है, बाजुक वाली औरत दो बार बाहर नहीं निकली तो आई आपा क्या हुआ पूछती। ये औरत तुम सब में बड़ी थी, मोहतरमा कनीज़ फातिमा साहबा तुम सबसे बड़ी थी। अगर वो चाहती ये मेरी बहनें, ये मेरी माएँ, ये मेरी बेटियां बोल के एक निवाला तुम्हारे मुंह में डालती तो आज आप हमारे पास नहीं खड़े होते। वार्ड नंबर इक्कीस बाईस में मौतें हुई, मोहतरमा ने कभी मुड़ के नहीं देखा। मैंने पूछा भाभी आप क्यों नहीं आती? वो कहने लगी गुलबर्गा में कोरोना है। आप अपनी जिंदगी को बेंगलुरु में बचा रही हैं, यहां से बड़ा कोरोना बेंगलुरु में था। आपको हमदर्दी नहीं है। आपको जो जो सीट मिली है आप लोगों ने अपनी उंगली का चमड़ा निकालकर दस दस वोट डाला होगा। इसमें डाले हुए भी लोग है नहीं है, है नहीं? ताली नको घस घस के डाले थे नहीं? क्या एहसास हुआ? अगर तुम्हारा बच्चा शाम में तनख्वाह ला के नहीं दिया तो रात भर रोते हैं कल कैसा करना बोल के। उंगली कटाई थी इस औरत के लिए मोहतरमा ने, बोले उंगली कटाई तो गया, वो तुम्हारे वास्ते कटाए थे, मेरे वास्ते कटाए थे क्या? आप मेरे को पैसे हो ना। कमीशन की जिंदगी गुजार रही है मोहतरमा। उनके आजू बाजू जो हवारियां बैठे हैं झूठे झूठ के पुलिंदे हैं। क्यों? आपका हक मारकर। हमें मसला दुनिया नहीं बताना है। मेरे भाई अजीम ने वहां का बताया, यहाँ हजार है आके वहां कांग्रेस पार्टी है, कांग्रेस पार्टी हम छोड़ के जिसलिए आए वो नापिकार लोग हैं जिनमें एहसास नहीं है।
जिनमें सिर्फ और सिर्फ धोखाधड़ी है, वो छोड़ के इसलिए आए। वहां स्पोक पर्सन था, छोड़ के आया। को आपको बताने के वास्ते हमारे पास पतंग है, पतंग उड़ रही है। मैं बताना चाहता हूं वो खान साहब को जो अपने आप को खमरुल इस्लाम साहब के साहिबजादे कहते हैं, खान साहब ये पतंग बारिश के पानी या बादल से नहीं उड़ी, नहीं कारपोरेशन में। ये पतंग नहीं उड़ने की वजह से जो रिश्वत का माल आपके घर में था उससे ये पतंग नीचे रह गई। आप जो बता रहे थे जोश में नाच कर पतंग उड़ नहीं सकी, बोले नहीं पतंग उड़ी थी। आपके ओट, आपके वालिद के, आपके नहीं, मोहतरम खमरुल इस्लाम साहब मरहूम के ओट में एक सोलह हजार ओट की सेंध लगा चुकी है ये पतंग, सिर्फ दो महीने में। आने अभी सोलह महीने बाकी है। इंशाअल्लाह हम जिन माओं के सामने हाथ जोड़कर, जिन लोग, जिन लीडरों से हमने दुश्मनी लेकर यह कहा था कि आज मेरी माँ को जवान खांदों की ज़रूरत है, मेरे को नहीं पता था कि माँ उनके खांधे ही काट देती है। ऐसी माँ जो अपनी भाइयों के, अपने बेटों के हाथ काट देती है, मैं ऐसी माँ को वोट देने के लिए बोला था, उसके लिए मैं पचास बार माफ़ी मांग चुका हूँ। तुम्हें ये याद रखना है, भटकाने वाले आएंगे, बहकाने वाले आएंगे।
मैं ये कहना चाह रही हूँ, आज जिस तरीके से आज एम आई पार्टी के लिए जो मेरे माँ और बहनें जमा हुए हैं, बहुत ये खुशी की बात है। आज इतने लोगों को देख के मुझे इतना अंदाज़ा हो रहा इलियास सेठ की जीत पक्की है और और हमारे और हमारी पहचान पतंग है। लेकिन मैं एक बात कहना चाह रही हूँ, जो अकबर ओवैसी साहब जिस जज्बे से बोलते हैं, जिस जज्बे से कहते हैं, तमाम लोगों के दिलों को हिला के रखते हैं। जिस जिस दिन इलियास सेठ जीतेंगे उस दिन भी गुलबर्गे के लोगों के दिल और दिमागों को हिला के रखेंगे। पतंग को पतंग को मामूली ना समझना, पतंग को मामूली ना समझना। हर चीज़ किसी को काट नहीं सकती, लेकिन पतंग का मांझा इस तरीके से है, हर किसी को काट के रखता है।
क्योंकि दीनी तालीम के लोग तो बहुत कम ही मिल रहे हैं, जब भी मिल रहे हैं जैसे हम तो छोड़ते नहीं। जैसे खादर सर हैं, जैसे गजाला मैडम की तो माशाल्लाह जब पहली मुलाकात हुई बहुत ही अखलाक, सबसे बड़ी दौलत है अखलाक ही अच्छे हैं। मैडम के पास भी हम गए, हर बार गए, एक बार उन्होंने अपनी अपनी मतलब चेयर है या बेड है या कुछ भी है छोड़े नहीं, उन्होंने नीचे आए नहीं, क्योंकि गरीब से गरीब तबक़ात को लेकर हम गए मशीनों के सिलसिले से, शादी के सिलसिले से, एक बार मुलाकात नहीं हुई उनसे, ना ढंग से बात करे, इतनी घमंडी। आज हम आए बात करें, ये ऐसा हमें एक शऊर आ रहा है कि हम ओवैसी साहब को आगे लाएं, यहाँ पे एलियास सेठ को लाएं हम यहाँ पे।
हिंदुस्तान के अंदर अगर कोई मज़लूमों के ताईद में या ज़ालिमों के ख़िलाफ़ में जो बात करते हैं, सिर्फ और सिर्फ असदुद्दीन ओवैसी साहब हैं। ये सब लोग आप लोग सब जानते हैं। तो हम उनको अपने कायद माने हैं, उनकी क़यादत में हमको चलना है। मैं तो समझता हूँ गुलबर्गा नहीं, कर्नाटक नहीं, सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों को अपना कायद उनको मानना चाहिए, क्योंकि आमतौर पे जो कायद, जो क़यादत करने की जो काबिलियत होती है वो मोमिन होना चाहिए, ईमान वाला होना चाहिए। तो आज इनकी क़यादत को और उनके हाथ को मजबूत करना है हम सब मिलकर। इंशाअल्लाह हम गुलबर्गा में दो हज़ार तेईस में हम सब एक होकर हम इंशाअल्लाह एम I am का कैंडिडेट हम जिताएंगे इंशाअल्लाह। मैं खुद कैंडिडेट रहूँगा, मेरे को आप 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 सब लोगों का सपोर्ट चाहिए। जैसा अजीम ने कहा कि भाई कुछ भी हो, हारो जीतो वो तो किस्मत की बात है, लेकिन आप सब लोगों के लिए कुछ रोजी रोटी का इंतज़ाम या फैक्ट्रीज या इंडस्ट्रीज, इसी पहले भी इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब गवाह हैं, मेरे साथ में हमेशा रहा करते थे। जब मैं दो हज़ार सत्रह की बात है, जब मुझे टिकट नहीं मिली, मुझे धोखा दिया गया। धोखा इसलिए दिया गया कि यहाँ पे क़यादत मजबूत ना हो, यहाँ पे कोई कायद मजबूत ना हो। गुलबर्गा में एक रबर स्टाम्प कायद रहे, एक रबर स्टाम्प जो है एक लेडी को बिठाकर जो है यहाँ पे जो है हुकूमत अपनी चलाना चाहते हैं ये लोग। मतलब यहाँ तो मैडम का कुछ चलता नहीं, मैडम में तो कुछ सलाहियत काबिलियत बेचारों में तो कुछ है नहीं, पर नेक है, अच्छे हैं, लेकिन लीडरशिप क्वालिटी नहीं है उनके पास, उन्होंने क़यादत नहीं कर सकते। लेकिन ये बात है, जब भी कांग्रेस वाले बोलो या जो भी उनकी हाईकमांड है, जो भी बोलेंगे उनकी बात सुनेंगे, उन्होंने कौम की बात नहीं सुनेंगे, अपनी हाईकमांड की बात सुनेंगे। और हाईकमांड को ऐसे ही लोग चाहिए जो उनकी बात सुनने वाले हैं, उनको ऐसे पावरफुल स्ट्रांग जो काम करने वाले, जो मर्द की क़यादत उनको नहीं चाहिए था, इसलिए उन्होंने एक लेडी को देकर हमारी क़यादत को ख़त्म किया है। हम ये चाहते हैं कि भाई फिर वापस क़यादत ज़िंदा हो गुलबर्गा में, हम सब मुत्तहिद होंगे तो इंशाअल्लाह ज़रूर वापस हमारी क़यादत ज़िंदा होगी। फिर हमारे जितने भी काम आज रुके हुए हैं गुलबर्गा में, वो सब काम होंगे इंशाअल्लाह। अगर आप मुझे आप चुन के लाएंगे इंशाअल्लाह मैं जितने भी काम रुके हुए हैं, जो भी आपके हुकूक नहीं मिल रहे हैं, वो पूरे हुकूक दिला दूंगा इंशाअल्लाह मैं। और मेरा मकसद ही सिर्फ काम करना है, मेरा मकसद शोहरत दौलत पैसा कुछ भी नहीं है, अल्लाह सब कुछ दिया है, मैं सिर्फ खिदमत करने के लिए सियासत में आ रहा हूँ और मेरा कोई मकसद नहीं है। और मेरी माँ और बहनों से गुजारिश है कि आप मेरी बात को सुनेंगे इंशाअल्लाह, अमल करेंगे। आप सब लोग मुत्तहिद होंगे तो इंशाअल्लाह जीत मेरे लिए नामुमकिन नहीं है, मैं बराबर जीतूंगा और काम करूंगा इंशाअल्लाह।
मैं देख रहा हूँ गुलबर्गा के अंदर इतने मसाइल हैं, इतने परेशानियां हैं, इतनी बेरोजगारी बेरोजगारी है, हाँ बहुत बेरोजगारी है और हॉस्पिटल्स नहीं है हमारे पास, हॉस्पिटल्स की तकलीफ़ है, पीने की पानी की तकलीफ़ है, ड्रेनेज के नालियों के मसले हैं, सफाई का मसला है, ऐसे कई मसाइल हैं जो यहाँ पे हल नहीं हो रहे हैं। इंशाअल्लाह हम जीत के आने के बाद में पूरे मसले हम हल करेंगे इंशाअल्लाह।
बात यह है कि मैं गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट के अंदर यानी कांग्रेस के अंदर मैं उन्नीस सौ अस्सी से धर्म सिंह साहब जब पार्लियामेंट इलेक्शन यहाँ पर लड़े थे गुलबर्गा से, मैं उस वक्त से लेकर कांग्रेस में चालीस साल से रहा। और मैं लंबी बात नहीं करूँगा, काफ़ी वक्त हुआ है, फिर कभी वक्त मिलेगा तो हम बात करेंगे। तो चालीस साल मैं कांग्रेस में रहा और मैं मुस्लिम चौक से तीन मरतबा, बिलालाबाद से दो मरतबा, पांच इलेक्शन मैंने जीता है। मेयर बना, डिप्टी मेयर बना, कारपोरेशन के अंदर जितने चेयरमैन होते हैं मैं सभी के जो है चेयर पे मैं बैठ के जो है आज जो है सियासत करके मैं आज जो है वहाँ से मैं यहाँ पर एम I am में दाखिल हुआ हूँ। तो यहाँ पर जो है बतलाना बतलाना आपको ये चाह रहा हूँ, इसलिए मेरा मुख्तसर तारुफ आपको ये करवाया कि आज की जो ज़रूरत है, मैं लंबी तकरीर नहीं करूँगा। इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब और अजीम साहब बहुत सारी बातें आपको बताएं, काफ़ी वक्त हुआ है, तो हमको बात इतनी करना है कि एक मैं एक शेर के साथ, यानी आज की ज़रूरत हमारी जो है हिंदुस्तान के अंदर, गुलबर्गा शहर ही नहीं बल्कि सारे हिंदुस्तान के अंदर हमारे मुसलमानों की क्या हालत है और हमको अब क्या करना चाहिए, हमको कैसे उठना चाहिए, हमको क्या करना चाहिए, इसके ऊपर तफसील से लंबी बहस होगी तो हम बाद में फिर बात करेंगे। एक बात ये बताना, यानी अवीस साहब के लिए आज का जो उनका रुतबा है, आज का जो आज की तारीख़ में वो उनकी जो शख्सियत है, उनकी शख्सियत के बारे में एक मैं अपने एक शेर का इस्तेमाल करना चाहता हूँ। यानी उनकी शख्सियत जो है, कोई देखना चाहे कोई देखना चाहे उनकी हद परवास को, कोई देखना चाहे उनकी हद परवास को, तो आसमानों से कह दो कि और ऊंचा हो जाए। तो आज की तारीख में ओवैसी साहब की जो शख्सियत है सारे मुसलमानों के लिए, सारी कौम के लिए, हिंदुस्तान के अंदर, आज जो उत्तर प्रदेश के अंदर जो आप जो आज वो बात कर रहे हैं, अपने जान और माल की कोई फिक्र नहीं कर रहे, स्टेज पे ठहर के कर रहे हैं कि आज मेरी मौत अगर जो है आपकी गोली पे लिखी हुई है तो वो गोली मैं आज खाने के लिए तैयार हूँ, मुझे गोली मारो, मेरी मौत है, मेरा ईमान यह है कि आज मेरी मौत है तो मर जाऊँगा, वरना मुझे कोई मार नहीं सकता। ये उनका जो आज़म है उसको जहन में रखते हुए हम सारे लोग जो है, आज मैं आने का मकसद यह है कि आज वो सियासत ख़त्म हो गई, सारे डिस्ट्रिक्ट के अंदर हमारी क्या हालत है, जैसा कि कनीज़ फातिमा मैडम के बारे में भी आपने बताया कि एक टिकट देकर हमको जो है किस तरह से कांग्रेस के लोग हमको जो है इस्तेमाल कर रहे हैं।
तो बात आपको ये बतलाना हूँ कि अभी ओवैसी साहब ये बात बता रहे हैं कि आज हमको, आज नहीं तो और हम कब उठ के ठहरेंगे, कब तक हम इस्तेमाल होंगे। कुछ मुसलमानों को जो है कोई कांग्रेस बोल रही है कि हम आपके सेकुलर जमात, हम आपका तहफ़्फ़ुज़ करने वाले हैं, हम सेकुलर जमात हैं। और जो है इधर जो है आपको ये अखिलेश यादव कह रहे हैं कि जो है हम जो है हम सेकुलर जमात हैं, हम तुम्हारा तहफ़्फ़ुज़ करने वाले हैं। मायावती कह रही है कि हम तुम्हारा तहफ़्फ़ुज़ करने वाले हैं। तो ये जो है हम बिखर के जो है हमारी अब शनाख्त को, अपनी पहचान को हिंदुस्तान से हम ख़त्म कर दिए हैं। तो हम किसी की बातों में आना नहीं है। अब और एक मिसाल दूँ आपको कि ओवैसी साहब को जो है कलकत्ता के अंदर जो है वहाँ पर जो है वहाँ पर जो है वोट बैंक उनका नहीं बन सका, कैंडिडेट वहाँ पर नहीं आए। अरे भाई ओवैसी साहब चले जाने से जो है ममता बनर्जी वहाँ पर हमारी जीत कर आई, अगर आती तो बीजेपी आती थी। भाई आ गए, ठीक है। जो सेकुलर जमात ममता बनर्जी के हम जो है जो आज जो है हर आदमी बोल रहा है कि ओवैसी साहब बी टीम थी, वहाँ जाने से अगर कुछ होता तो बहुत मुश्किल थी, वो नहीं गए। क्या हो गया वहाँ पर भी? हुकूमत आने के बाद वहां पर जो है जो जॉब्स के लिए जो वहां पर जो अप्लाई किए हमारे मुस्लिम खवातीन, अप्लाई करने के बाद एक हजार ये खवातीन जो आप हमारे जो हिजाब में आज जो बैठे हुए हैं वो बुरखा लगा के, हिजाब का जो बुरखा लगा के एप्लीकेशन के ऊपर अपनी जो फोटोज लगाए थे, तो वहां की गवर्नमेंट ने ये ममता बनर्जी आने के बाद एक हजार हमारी बच्चियों को जॉब देने से इनकार कर दिया। जॉब तो अलग रहा, उनका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दिया। तो बात मैं दरअसल यही बात बता रहा हूं कि हमारी खवातीन यहां पर जो गुलबर्गा शहर के अंदर हर इलेक्शन में काफी मेहनत करते हैं मर्दों से ज्यादा, चाहे किसी भी जमात में हो, जनता दल में हो या कांग्रेस में हो, या अब ये एम I am हमारी पार्टी आई है, कुछ किए भी हैं औरतें यहाँ पर, जानता हूं मैं। हर सियासी जमात जो है हमारे अपने खवातीन को वक्तिया तौर पर जो है काम में लेते हैं, कुछ पैसे उनकी आस दिखाकर। तो ये जो है सरासर धोखा है, ये ऐसे नहीं होना चाहिए। तो हमें हमारी कौम और मिल्लत की इत्तेहाद के लिए हमको उठ के ठहरना है। तो ये सोच के हमको काम करना है। इंशाअल्लाह ताला फिर कभी हम बैठेंगे, मुलाकात होंगे तो फिर इसके बाद हम फिर बात करेंगे। बहरहाल आज की जो है गज़ाला डॉक्टर गज़ाला मैडम को यहाँ पर जो है हमारे जो है महिला आपके जो है जो टीम है नॉर्थ की, आपको जो है सदर बनाया गया है, इसलिए कि वो बहुत ही जो है कौम और मिल्लत की एहसास रखने वाले, दर्द रखने वाली आपकी एक शख्सियत है। और हमको एक उम्मीद है कि वो बहुत ही खुश असलूबी से वो हमारी कौम और मिल्लत की औरतों को आ, साथ देंगे और उनको जो है सही जो है राह पे लेके जाके जो है कुछ काम जो है रास्ते बताते हुए काम करेंगे। मैं उनसे भी उम्मीद रखता हूँ।